How to fix Redmi Go Bottom Buttons Not Working Problem. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है bottom buttons not working problem को सॉल्व आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, हमारे जो बटन, बटन्स आते हैं, ठीक है, बैक बटन या फिर रिसेंट बटन, तो वो सब दोस्तों टच प्रोसेस में आता है, ठीक है। तो वो सब टच बटन से, तो अगर आप उसमें टच करते तो आपका फ़ोन बैक भी होगा, होम पर भी आ जाएगा और रिसेंट भी काम करेगा। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो रहा है, आपके जो बटन बटन से वो काम नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो कैसे उसको फिक्स करें, चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन देने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर से कर देना ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, अगर बटन बटन्स काम नहीं कर रहा है, ठीक है, तो आप दोस्तों यहाँ पर ये चेक कीजिए कि आ, सबसे पहले आपको जो है क्या करना है, अपना जो मोबाइल है उसको रिस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद चेक कीजिए अगर आपका बटन्स काम कर रहा है तो ठीक है, अगर फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आपको जाना है सेटिंग पर और अपना जो टॉक बैक मोड अगर ऑन है तो टॉक बैक मोड को ऑफ कर दीजिएगा, ठीक है। तो टॉक बैक मोड जो है दोस्तों आपको एक्सेसिबिलिटी पर मिल जाएगा, या फिर एडिशनल सेटिंग पर जाके एक्सेसिबिलिटी पर जाके हमें टॉक बैक मोड मिल जाएगा। तो टॉक बैक मोड को यहाँ पर हमें ऑफ करना होगा, ठीक है, तब जाके आपका बटन्स काम करेगा। तो ये आप सबसे पहले करके देखिए, अगर आपका प्रॉब्लम ये है तो आपका सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। लेकिन अगर आपका ये प्रॉब्लम भी नहीं है तो दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करके देखिए। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने से ये प्रॉब्लम जो है वो फिक्स्ड हो सकते हैं या फिर नहीं भी हो सकते। प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते हैं तो दोस्तों यहाँ पर होगा क्या मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। आप दोस्तों फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट करके देखिए, तो कई बार फैक्ट्री रीसेट करने से इस तरह का जो प्रॉब्लम है, इश्यू है, वो फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपको फैक्ट्री रीसेट करने में दिक्कत हो रहा है तो आप दोस्तों क्या कर सकते हैं, आप क्विक बॉल यूज़ कर सकते हैं। एक्सप्लोर एंड न्यू फ्यूचर में जाइए, क्विक बॉल में टैप करें और क्विक बॉल यहाँ पर आप यूज़ करें। क्विक बॉल में दोस्तों आपको साइड में एक बॉल मिल जाएगा जहाँ पे आप टैप करके होम बटन मिल जाएगा, रिसेंट बटन मिल जाएगा और बैक बटन मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये यूज़ करना पसंद है तो कीजिए, अगर यूज़ नहीं करना है तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ बटन्स दिखाई दे रहा होगा नीचे में, ठीक है। तो यहाँ से भी मैं अपनी स्क्रीन को यूज़ कर सकता हूँ, काफ़ी बढ़िया तरीके से यूज़ करते हैं, यूज़ होते हैं। तो कैसे, तो दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है, एप्लीकेशन के मदद से। तो ये एप्लीकेशन है जो दोस्तों आपको यहाँ पर मिल रहा है वो है नेविगेशन बार, ऊपर में लिखा हुआ है नेविगेशन बार। तो इसको ऑन करें, ऑन करने के बाद दोस्तों इस तरह का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो ये है हाइट सेटिंग, ठीक है, यहाँ से आप हाइट को सेट कर सकते हैं।
तो ये है दोस्तों आपका नेविगेशन बार, तो इसको ऑन करते हुए इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो बस इस तरीके से अपना जो बटन बटन्स प्रॉब्लम है वो फिक्स आउट कर सकते हैं। और दोस्तों कभी-कभी ये जो प्रॉब्लम है हार्डवेयरली में प्रॉब्लम होते हैं, तो उन सब प्रॉब्लम्स अगर आपको फेस करना पड़ रहा है तो टेक्नीशियन के पास जाके ही आपको फिक्स करना होगा, ठीक है। टेक्नीशियन ही आपको ये प्रॉब्लम जो है फिक्स करके देगा। तो बस ये आप कर सकते हैं। अगर आपको चेंज करना है तो आप टेक्नीशियन के पास जाइए, लेकिन दोस्तों खर्चा आपका काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.